तो दोस्तों इंतिजार की घड़ी खत्म हो चुकी है और आप सभी के लिए यहां पर गुड़ नीज आ चुकी है यूपी की तरफ से यहां पर यूपी की तरफ से आफिस्यल नोडिफिकेशन जारी कर दिया गया है यूपी आगनबाड़ी भरती परक्रिया को ले करके यहां यहां पर विजोंग्षता आफिसकी दाफिसेंगेना व्लिफिकेशन चाहिए खत्षाब बणत्यचाणा चाहिए हैग्या गया दोस्तों तरफ संपे पिज़ी कि आप पूरह कि कितने बड़ी न्यूज आप सभी के लिए है और यह भरती प्रक्रिया जो है अगले तीन दुने के अंदर ये अंदर चालू होने वाली है तो आप लोग वेफसाइट के सब्सक्राइब का खाली है यहां पर चिक करने का जो हो नोटिफिकेशन दिया गया है यहां पर वेफसाइट के लिंक पर तो चलिए दोस्तों बीन देर करते हुए हम आप लोगों कि उससा को बढ़ाते हुए और जो है यहां पर आपको पूरी नोटिफिकेशन पढ़के बता सब्सक्राइब करने के निर्देश में इस समय इन तीनों सुरेड़ी के करीब तीन दिन के अंदर ही अंदर अपने एरी में अपने जिले में जो है वहां पर इसकी भरती पर क्रिया के लिए नुटिफिकेशन जारी करें तो यहां पर देख सब्सक्राइब इस ने जिला करेले अधिकारियों को तीन दिन में खाली पड़ों का बेवरा यहनी इनसी आई यह नाइसी की ओर से बिक्सित वेपसाइट पर अप्लोड कर रिखतियों के असा पेच भरती भी गया पर जारी कराने को कहा है काभी समय से अगन बड़े किंद्रों में पद रि वेपसाइट यह जो है विभागी वेपसाइट है जो है यहां देख सकते हैं बाल विकास डाट बाल विकास यूपी डाट यूपी डाट इन पर आगन बाड़ी केंद्रों की रिखतियों का बेवरा आर अच्छड सहित जिला अस्तर पर फीड किया जाएगा तो इसके लिए जिला कार करम अधिकारियों को लॉग इन आईडिया और पास्वर्ड दिया जा चुका है यहां पर भरती पर करिया जो है फेडिंग होने के बाद यहां पर चालू होगी कि यहांनी कि उनके डिस्टिक इंतरगत में किस ग्रम सबहां के इंतरगत में कितनी बैगन से किस यहां पर फटाफट ऑनलाइन आप करने में कोई दिकत ना हो तो देखें कि जैसे ही यहां पर प्रक्रिया शुरू होगी तो पैतालीस दिनों के अंदर ही पूरी भरती पर क्रिया को यहां पर निप्टा दिया जाएगा निदेशक ने बदाया कि भरती पर की समय सीमात कर द दिनों तक आप आउनलाइन अबेधन करेंगे और आउनलाइन अबेधन पर करने के आदेश दिये गए तो आपकी भरती पर क्रिया यहां पर आंलाइन स्टार्ट होने वाली सारे डागोमेंट आपको सही प्रकार से रख लेने तो आगे दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि दिखी जो आपको दिखाता हूं यहां पर देखें मैं इसे अपने ब्राउज़र में उपन करके रखा है और यहां पर देख पाएंगे यहां पर भी अफिसियल नोटिफिकेशन आपप सारी जानकारी दिया गया है तो चलिए ऑंधर ढूपर स्कॉल करते जाएंगे दोस्तों को श्कमित्या थी तो यहां पर बताएंगे तो कोई नहीं हो रहा है तो यह सारी तीन दिन के बाद तीन के अंदर में चाल होने वाली लेकिन यहां पर जो देशा निर्देश बताएंगे हैं ऑनलाइन अवेधन भरते समय आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है यहां पर देख पाएंगे नंबर एक है दोस्तों यहां पर उमिदवारों को सुझाओ दिया जाता है कि वह आवेधन परप्रत्र भनने से पूर से संबंधित ब्यक्ति का जानकारी जैसे कि पंजीकर संख्या जनम तीत समान नाइड़ी आदि किसी अन्य ब्यक्ति को साध्या ना करें और यहां पर दोस्तों आवेधन पत्र को केवल यहां देख सकते हैं बालिविकास.gov.in website पर ऑनलाइन जमा किया जा सकता है विस्तित अ आपको यहां पर आपको यहां पर लगा रहेगा उसे आपको भरना अनिवार यहां पर जमा करने के बाद इसमें बदलाव के अनुमत नहीं है यदि आप कोई परिवर्तन करना चाहते हैं तो आप आप अबेदन की प्राप्त के लिए अंतिमतित के पहले एक नया आवेदन अनलाइन अम पत्र हिंदी भाषा में उपलब करना है लेकिन या वलन अंगरेजी भाषा में बहरा जा सकता है तो आपको ऑनलाइन प्रिकरियां में हिंदी में यहां सब कुछ इंग्लिष के कैप्टल लेटर में form को fill up करना होगा औलाइन अभेदन पत्र चार भागों में भरा जाता है तो यहाँ पर चार कटिग्री यहाँ पर बतायेगा दोस्तों आपको चार भागों में भरा जाएगा यह तो पंजी करण भाग एक में जो हो दोस्तों आपको पंजी करण करना होगा तो आपको यहां पर पंजी करण करने के लिए देख सकते हैं उमीदवार को बेक्तिकत विवरण देनी होगी विवरण परस्तूत करने पर उमीदवार से दियेगे विवरण की जांच करने और अबेदन में संसोधन यदि कोई हो करने के लिए कहा जाएगा इस अस्तर पर एक पंजी करन संख्या उत्पन की जाएगी यहां भी सलाधी जाती है कि भविश के संदर्भवों के लिए पंजी करने नंबर को बरकरार रखा जाना चाहिए यानि जब आप पहले स्टिप में आएंगे तो यहां पर अपने मोबाइल नंबर से अपने IDC से रिजिटेशन करना होगी उसके बाद आपको एक ID मिलेगी उस ID नंबर को आपको सेफ करके करने के लिए तो इसी प्रकार से आप दिखेंगे आपको क्या करना होगा पार्ट में जो है यहां देखते हो मिद्वार को साच्छी की युगता को भरना है मैं भाग 3 में 5ionenor को इमिद्वार को फोटो एपना हस्ताच्छा अफ लोड करना होगा सभ्म करना हुग्द करना है जेपी जी-प हिजी-प प्लोटोप में लेकिन आप यहां जो है साइज 20 के भी से अधिक नहीं होना चाहिए इसी कर Quelग एक जो है में दुस्तों आपको यहां पर बताया गया कि उमिद्वार को घोसला के लिए सहमत होना होगा एक उमिद्वार अबेदन की अन्तिम्तिस से पहले भविस्त में आवाजिसक सुधार करने के लिए सेफ ड्रप्ट को दबा सकता है उमिद्वार प्रविष्टियों को सत्यापित क करने के लिए ट्रपट भी करने सकते हैं तो इस एक उपर यहांपको कोई लगता है यहांपर करके चोड़ सकते हैं पुना जब आप ओपन करेंगे तो वहां से आप अपने फार में सुधार करके उसी वक्त आपको फिर बात में फाइनल समीट कर देना होगा आपके संपूर आवेदिन के सफलता पूर्बंग जमा होने के पश्चाहत आपके पंजी कृत मुबाइल नंबर पर पूरी के पूरी पूरी प्रिक्रिया जब आप पूरी कर लेंगे तो आपके रिच्टर मुबाइल नंबर पर पूरा वेवरा आपके जो आप फार्म फिलब करें रहेंगे उसका भेजा जाएगा कि अबेदिका उसी जिले की निवासी है तथा आगनवाड़ी कोड तथा आग यहां पर बना करके बहुत जले तीन दिन के अंदर ही यहां पर क्रिया पूरी हो जाएगी और सब्सक्राइब को यहां पर करेंगे दूस्तों देखें यहां पर क्लिक करते हैं हमारे सामने एक नया एंटरफेस आता है तो जैसे यह करेंगे दूस्तों देखें यहां पर परियोजना द्वारा सर्च कर अगनबाड़ी रेक्तियों को खोजी यहां एक ऑप्शन आजाता कि आपके जो है ग्राम सब्सक्राइब में आगनबाड़ी कारकत्री के कितने रेक्ति खाली है तो देखें जैसे जनपद जो है दोस्तों आपको से सिलेक्ट कर लेना है तो एक जनपद जो है सिलेक्ट कर लेता हूं कोई भी तो मालेजी दोस्तों यहां पर मैंने एक जनपद से लेट कर लिया है उसके बाद कि यहां पर ब्लॉक आएगा से लेट करने का तो आपका जो ब्लॉक लगता होगा दोस् तरीके से जो है आपको ब्ल stiff क बालख करने के बाद आप यहां घृब्ल मेयर्ण से हैं उसे लेट कर लेना हो थो समय यहां पर कंग का नाम में यहां बढ़ी कार कर प्रीमियाच कम आगनवाड़ी साई का तो जो भी आप अप्लाई करना चाहते हैं जिसकी यहां पर तीनों कभी पादा अगर देखना चाहते तो पूरा डेटियल आजाएगा लेकिन यहां पर ग्राम सभवा भलने के बाद ही तो यह ग्राम सभवाला लौडिंग यहां पर नहीं ले पारा कि आप पर मलब पत्तर जो है तो आप को अकेली हैं दोस्तों आप जो है या फिर आप्स पर को यहां पर अपने लगा सकते हैं अगर आपके साधी होगी तो आप यहां पने परिवार पर लगा सकते हैं शुक्त तो आप यहाँ अपने परिवयर का भी लगा तो आइसे में आए प्रमारपत्र अपना बन्वालने जो यहां पर बताया भी गया है कि प्रमारपत्र का जो आप प्राइस उसमें होना चाहिए जो पैसे दरसाने कि बात कही गई थी वह 46,000 रुपे जो है यहां पर सालाना उसमें दिखाया जाना चाहिए तो 46,000 से 50,000 तक के बीच उसमें अगर आपका बन जाता है तो आप अपने लेक पास संपर करके उसे बनवा सकते हैं तो ऐसे में आप ग्रामेड के लिए 46 और सहर के लिए 56,000 यहां प कि इसके भी यह सब कर लेना होगा और जैसे प्रिक्रिये स्टार्ट होरती है आप इसमें आनलाइन अभी दिन करना शुरू कर देंगे तो इसके लिए भी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा दूस्तों तो बनेरे मेरे साथ वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब पर पहले कर लें ताकि हर एक योजना से जोड़ी वीडियो को सब्सक्राइब मिलते रहें